हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में dfccil के कट ऑफ के बारे में बात करने वाले हैं कि answer key आने के बाद dfccil का कट ऑफ क्या रह सकता है। आप लोगों को कंप्लीट एनालिसिस करने के बाद बताने वाले हैं कि कट ऑफ कितना जा सकता है, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं executive OP and BD post का कट ऑफ कितना जा सकता है। तो सबसे पहले executive OP and BD post के प्रीवियस ईयर कट ऑफ के बारे में देखते हैं कि प्रीवियस ईयर का कट ऑफ कितना गया था। तो प्रीवियस ईयर में एग्जीक्यूटिव बीडी के टोटल 109 पोस्ट थे। वहीं टोटल रिजल्ट की बात करें तो वैकेंसी के आठ गुना रिजल्ट दिया गया था, यानी कि आठ सौ बहत्तर रिजल्ट टोटल दिया गया था। टोटल फॉर्म की बात करें तो टोटल छियालीस हज़ार चार सौ बहत्तर फॉर्म भरे गए थे, जबकि छब्बीस हज़ार छः सौ तीन कैंडिडेट ही एग्जाम में अपीयर्ड हुए थे। कंपटीशन की बात करें तो कंपटीशन तीस का था, यानी कि तीस में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ था। जबकि कट ऑफ की बात करें तो जनरल कैटेगरी का कट ऑफ तिहत्तर पॉइंट पचास गया था, ओबीसी का अड़सठ पॉइंट पचहत्तर गया था, एससी का तिरसठ पॉइंट पचहत्तर गया था, एसटी का बासठ पॉइंट पच्चीस गया था। अगर इस बार के एग्जीक्यूटिव बीडी पोस्ट की बात करें तो टोटल पोस्ट इस बार दो सौ सैंतीस है और टोटल रिजल्ट इस बार वैकेंसी के आठ गुना यानी कि अट्ठारह सौ छियानवे दिया जाएगा। अठारह सौ छियानवे कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा, जबकि टोटल फॉर्म एक लाख चालीस हज़ार एक सौ पचपन भरे गए हैं। जबकि एपीएड कैंडिडेट की बात करें तो लगभग आपका वही सत्तर से पचहत्तर हज़ार के बीच होगा। कंपटीशन की बात करें तो इस बार छत्तीस का कंपटीशन लगभग रहने वाला है, यानी कि छत्तीस में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा। पेपर टफ रहने के कारण इस बार कट ऑफ पिछली बार के कट ऑफ से दो तीन नंबर कम रह सकता है। अगर इस बार के कट ऑफ की बात करें तो इस बार कट ऑफ आपका जनरल कैटेगरी से उनहत्तर से चौहत्तर के बीच रह सकता है, ओबीसी का चौंसठ से उनहत्तर के बीच रह सकता है, एससी का कट ऑफ उनसठ से चौंसठ के बीच रह सकता है, एसटी का अंठावन से तिरसठ के बीच रह सकता है, वहीं ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ तिरसठ से अड़सठ के बीच रह सकता है। अब बात करते हैं जूनियर एग्जीक्यूटिव बीडी पोस्ट का कट ऑफ कितना जा सकता है। तो जूनियर एग्जीक्यूटिव का पोस्ट आपका पिछली बार की भर्ती में नहीं थे, इस बार ये नया पोस्ट जोड़ा गया है। इस बार टोटल पोस्ट दो सौ पच्चीस है और टोटल फॉर्म एक लाख छः हज़ार पचहत्तर भरे गए हैं। एपीएड कैंडिडेट की बात करें तो वही पचास से पचपन हज़ार के बीच होगा। तो जूनियर एग्जीक्यूटिव का कट ऑफ हाई जाने वाला है, क्योंकि इसमें अब कोई भी एग्जाम नहीं लिया जाएगा, डायरेक्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो जनरल कैटेगरी का कट ऑफ अस्सी से पचासी के बीच रह सकता है, ओबीसी का पचहत्तर से अस्सी के बीच, एससी का सत्तर से पचहत्तर के बीच, एसटी का पैंसठ से सत्तर के बीच। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ तिहत्तर से अठहत्तर के बीच रह सकता है।
अगर एग्जीक्यूटिव सिविल पोस्ट की बात करें तो आप लोग प्रीवियस ईयर का कट ऑफ देख सकते हैं। प्रीवियस ईयर के कट ऑफ से उतना अंतर इस बार देखने को नहीं मिलेगा, पाँच से छः नंबर का अंतर देखने को मिल सकता है। अगर आपके इससे पाँच से छः नंबर कम है तो आप बिल्कुल ही सेफ हैं। इसी प्रकार आप लोग एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल का भी कट ऑफ देख सकते हैं कि एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल का कट ऑफ कैटेगरी वाइज कितना गया था। आप लोग इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बार कट ऑफ कितना जा सकता है। उसके बाद जूनियर एग्जीक्यूटिव सिविल पोस्ट की बात करें तो जूनियर एग्जीक्यूटिव सिविल पोस्ट का कट ऑफ आप लोग देख सकते हैं कि जूनियर एग्जीक्यूटिव सिविल पोस्ट का कट ऑफ कैटेगरी वाइज कितना गया था। इस कट ऑफ से आप लोग इस बार का कट ऑफ का अंदाज़ा लगा सकते हैं। उसके बाद जूनियर एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल पोस्ट के कट ऑफ की बात करें तो इसका भी कट ऑफ आप लोग देख सकते हैं कि कैटेगरी वाइज कट ऑफ कितना गया था। कट ऑफ में आपको उतना अंतर देखने को नहीं मिलेगा, पाँच से छः नंबर का अंतर देखने को मिल सकता है। इसलिए आप लोग प्रीवियस ईयर के कट ऑफ से कैटेगरी वाइज खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बार कट ऑफ कितना जा सकता है। इस बार पेपर टफ रहने के कारण ही पिछली बार के कट ऑफ से कट ऑफ थोड़ा सा कम जा सकता है, नहीं तो आपका कट ऑफ पिछली बार के कट ऑफ से अधिक ही रहता। इसलिए आप लोग प्रीवियस ईयर के कट ऑफ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बार कैटेगरी वाइज कट ऑफ कितना जा सकता है। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब तथा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते हैं। आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।